नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप लोग स्वस्थ होंगे। आज बात करने वाले हैं बृहस्पति ग्रह के बारे में। जैसा कि आप लोगों को मालूम होगा कि अभी हाल ही में नासा द्वारा लूसी मिशन को बृहस्पति की कक्षा में भेजा गया है। तो ऐसे में आज बात करने वाले हैं कि आखिर लूसी मिशन को बृहस्पति की कक्षा में क्यों भेजा गया है। आज इसी टॉपिक को समझने का प्रयास करेंगे। ऐसे में आइए पहले बृहस्पति ग्रह के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। जैसा कि बृहस्पति ग्रह को ऑरेंज कलर का माना जाता है, यह भी माना जाता है कि बृहस्पति ग्रह अपनी जगह पर सबसे पहले घूर्णन करता है। जैसा कि बृहस्पति ग्रह यह बाहरी ग्रहों में आते हैं। जैसा कि आप लोगों को यहाँ यह भी बताते चलें कि कुल नौ ग्रह थे, जिनमें से एक ग्रह अब नहीं रहा। ऐसे में अब आठ ग्रह माने जाते हैं, जिसमें से चार चार के दो समूहों में बांट दिया गया है। जैसा कि मंगल और बृहस्पति के बीच में क्षुद्र ग्रह हैं, तो ऐसे में इसे दो समूहों में बांट दिया गया है। क्षुद्र ग्रह के पहले जो ग्रह हैं उन्हें आंतरिक ग्रह कहा जाता है तथा जो बाहर हैं उन्हें बाहरी ग्रह कहा जाता है। तो ऐसे में बृहस्पति ग्रह बाहरी ग्रहों की श्रेणी में आता है। जैसा कि बृहस्पति ग्रह के पास कुल तिहत्तर उपग्रह हैं, जिसमें से सोलह ही मान्य हैं। तो ऐसे में आइए लूसी मिशन के बारे में देखते हैं। जैसा कि हमारे सौरमंडल में जीवाश्मों की पड़ताल करने के लिए नासा ने एक नया मिशन लॉन्च किया है, जिसे लूसी मिशन नाम दिया गया है। तो ऐसे में लूसी मिशन बृहस्पति ग्रह के बारे में जानने के लिए निकल चुका है। जैसा कि आगे पीछे से गैसों से घिरे इस ग्रह के एक झुंड में चल रहे एस्टेरॉइड के दो समूहों का अध्ययन करने के लिए उसे भेजा गया है। जैसा कि जिसका अध्ययन लूसी मिशन करने गया है उसे Trojan एस्टेरॉइड कहा जाता है। जैसा कि अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के वैज्ञानिकों का कहना है कि बृहस्पति ग्रह के निर्माण के समय कुछ चीजें बच गई थी। इन्हीं ट्रोजन के माध्यम से सौरमंडल की उत्पत्ति के बारे में जानकारियां मिल सकती हैं। इस पर खोज से हमें सौरमंडल में वर्तमान स्थितियों के बारे में पता चल सकता है। भारतीय समय अनुसार इसे 16 अक्टूबर यानी शनिवार को फ्लोरिडा के Cape Canaveral Space Force Station से एटलस वी रॉकेट के साथ लूसी मिशन ने उड़ान भरी। जैसा कि इस मिशन में अगले 12 सालों में 931 मिलियन डॉलर यानी कि 7,360 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे और इस दौरान लूसी मिशन सात ट्रोजन के पास जाकर के उनका अध्ययन करेगा। तो ऐसे में आइए देखते हैं कि आखिर लूसी नाम इसका क्यों और कैसे पड़ा। नासा ने इसे लूसी नाम क्यों दिया, इसके पीछे भी एक कारण है। जैसा कि उन्नीस सौ चौहत्तर में इथोपिया के हादर नामक जगह पर एक मानव कंकाल मिला था, जिसे प्राचीनतम मानव कंकाल माना जाता है। जैसा कि वैज्ञानिकों ने इस कंकाल का अध्ययन किया और बताया कि यह अब तक का सबसे प्राचीनतम मानव कंकाल है। जैसा कि इस प्राचीनतम मानव कंकाल को लूसी नाम ही दिया गया था। कहा जाता है कि इन्हीं से होमो प्रजाति आई और आधुनिक मानव का जन्म हुआ। बृहस्पति ग्रह के ट्रोजन का पड़ताल करने के लिए नासा ने अपने मिशन का नाम इसी के नाम पर लूसी मिशन रखा। यह मिशन अंतरिक्ष के उन जीवाश्मों की पड़ताल करने के लिए गया है जो पृथ्वी के करोड़ों किलोमीटर दूरी पर बृहस्पति ग्रह के साथ सूर्य का परिक्रमण करते हैं। लूसी एक शहर के आकार का अध्ययन करने के लिए डिजाइन किया गया है, जो वस्तु की संरचना, खासियत, तापमान आदि का विवरण तैयार करेगा। तो ऐसे में आइए देखते हैं कि आखिर सौर मंडल कैसे बना। जैसा कि वैज्ञानिकों के पास जो थ्योरी है उसके मुताबिक सौर मंडल का निर्माण धूल कणों एवं गैसों की नज़दीक आने से हुआ है। इससे सूर्य, ग्रह और विभिन्न प्रकार के उपग्रहों का निर्माण हुआ है, जिसमें से कुछ मालबा एस्टेरॉइड्स के बचे हुए थे। ये एस्टेरॉइड गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण या तो सूर्य में समा गए या कुछ सौरमंडल के बाहरी हिस्सों में इकट्ठा हो गए, जिसे कुइपर बेल्ट के नाम से जाना जाता है। ये सभी सूर्य की परिक्रमा करते हैं। तो ऐसे में आइए अपने अगले टॉपिक पर चलते हैं। जैसा कि हमारा अगला टॉपिक है कि ट्रोजन तक कब तक पहुंचेगा लूसी अंतरिक्ष यान। जैसा कि कहा जा रहा है कि यह लूसी यान ट्रोजन के अग्रणी समूह तक 2027 से 28 तक पहुंचेगा, जबकि इसके पूंछ तक पहुंचने में इसे संभावना है कि 2033 तक पहुंच सकता है। यह पूरी यात्रा लगभग 4 अरब मील की है। जैसा कि कहा जाता है कि ट्रोजन पर शोध करना लूसी अंतरिक्ष यान का उद्देश्य है, लेकिन बृहस्पति ग्रह तक पहुंचने के दौरान अन्य एस्टेरॉइड्स की भी पड़ताल करेगा और डोनाल्ड जॉनसन के पास भी जाएगा। ऐसे में यह देखना दिलचस्प होता है कि आखिर लूसी मिशन को सफलता मिलती है या नहीं। जिस उद्देश्य से इसे भेजा गया है, क्या वास्तव में ट्रोजन एस्टेरॉइड के अध्ययन से सौर मंडल के बारे में जानकारी मिलती है या नहीं। ऐसे में आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा हमें अवश्य बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए और बेहतरीन टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।